जोहार दोस्तों, मैं Ranjit Kumar Study4Goals पर आप सबों का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है वह बहुत ही अच्छा गुड न्यूज़ है, क्योंकि बहुत दिनों से झारखंड के सभी छात्र एग्ज़ाम डेट या एग्ज़ाम होने को लेकर बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, तरह तरह से प्रयास भी कर रहे थे, ट्विटर कैंपेन वगैरह हर तरह से छात्र लगे हुए थे। फाइनली सरकार ने आपकी बात को सुना है और जेएसएससी ने एग्ज़ाम डेट घोषित कर दिया है। तो आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि कौन-कौन से एग्ज़ाम का डेट घोषित हुआ है। साथ ही Study4Goals ने आपकी तैयारी को थोड़ा धारदार करने के लिए एक छोटा सा प्रयास, कुछ प्रयास भी किए हैं, उन सब पर भी हम चर्चा करेंगे। तो आपको अभी से कमर कस लेना है, क्योंकि इस बार का जो विंटर सीजन है वह मेहनत वाला विंटर सीजन होना चाहिए, ताकि आने वाले विंटर सीजन में आप आराम से सो सकें और फाइनेंशियली फ्री होके सो सकें। ठीक है, तो आइए एक एक करके देखते हैं कौन-कौन से एग्ज़ाम किस तिथि को है, या फिर कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम है या O M R based exam है, ये सब पर भी हम लोग चर्चा करते हैं। तो फ्रेंड्स, जेएसएससी के द्वारा यह नोटिस जारी किया गया है, कब? तो चौदह ग्यारह दो हज़ार बीस, यानी आज ही इवनिंग में जारी किया गया है। बाकी मैं टेलीग्राम या फिर अपनी व्हाट्सएप ग्रुप वगैरह में हर जगह यह शेयर कर दिया था। I hope कि आप सभी छात्र देख चुके होंगे, लेकिन फिर भी एक सटीक स्ट्रैटेजी और थोड़ा सा चीज़ों को क्लियर करने के लिए इस वीडियो को आप देख लीजिए। ठीक है, तो झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आगामी विभिन्न परीक्षाओं के आयोजन की संभावित तिथियाँ निम्न रूपेण है। फ्रेंड्स, संभावित लिखा हुआ है तो देखिए कई लोग यह भी बोलते हैं कि इस तिथि को एग्जाम नहीं होगा। क्योंकि फ्रेंड्स एग्जाम लेने का काम गवर्नमेंट का है, तो जो गवर्नमेंट ने एग्जाम डेट जारी कर रखा है हम उसके अकॉर्डिंग तैयारी करेंगे। थोड़ा सा समय लेता हूँ, मैं आपको बताता हूँ कि एग्जाम दस दिन या बीस दिन आगे पीछे हो ये ज़्यादा मैटर नहीं करता है। सबसे ज़्यादा मैटर करता है कि एग्जाम एक महीना बाद भी हो तो अपना सिलेक्शन होना चाहिए, आपका सिलेक्शन होना चाहिए, ये सुनिश्चित होना चाहिए। तो एक सही स्ट्रैटेजी यह है कि आपको जहाँ तक चीज़ें दिखाई दे रहा है वहाँ तक पहुँचिए, उसके आगे का रास्ता खुद दिख जाएगा। मतलब ये जो डेट दिख रहा है इस डेट को टारगेट करते हुए जी जान से पढ़ाई कीजिए, ताकि अगर दस दिन एक्स्ट्रा भी बढ़ जाता है तो यकीन मानिए उस दिन जाके भी आप सोचेंगे कि अरे चलो दस दिन एक्स्ट्रा मिल गया, मैं ज़्यादा प्रैक्टिस कर लेता हूँ, कुछ सेट्स मेरे छूट गए वो सेट्स लगा लेता हूँ। तो अभी इस डेट को ही फाइनल मान के आप अच्छे से तैयारी कीजिए, क्योंकि आप गौर करेंगे तो गवर्नमेंट के पास ऑप्शन नहीं है। दो हज़ार चौबीस में इलेक्शन है तो दो हज़ार तेईस में अगर गवर्नमेंट वैकेंसी नहीं लगी तो फिर चुनावी एजेंडा क्या होगा। तो खैर कुछ भी हो, I hope कि अगर गवर्नमेंट अच्छा काम कर रही है तो अगला बार भी जीते, और अगर इसी में हमारा आपका या जो झारखंड के जितने बच्चे हैं उनका गवर्नमेंट जॉब अच्छे तरीके से हो जाता है तो यह काफ़ी अच्छा चीज़ है। हमें तो यही चाहिए, गवर्नमेंट हमने चुना ही इसीलिए। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए वन एंड ओनली टारगेट क्या है, पढ़ाई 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 विद अ स्मार्ट स्ट्रैटेजी। ऐसा नहीं पढ़ रहे हैं और स्ट्रैटेजी ही नहीं है। तो स्ट्रैटेजी के लिए मैं हूँ, आप मेहनत के लिए तैयार रहिए, मेहनत कीजिए। और मैं बुक लिस्ट बता रखा हूँ, सब कुछ बता रखा हूँ, आपको केवल समय देना है, स्मार्ट स्टडी करना है।
नंबर्स ऑफ जितने ज़्यादा हो सके सीट्स लगाने, आपको सिलेक्शन से कोई नहीं रोक सकता। जो करंट नीति है उस नीति पे तो देखेंगे अगर झारखंड के ही लोग बैठ रहे हैं तो थोड़ा सा कंपटीशन भी कम है, लेकिन चूंकि तीन चार साल एग्ज़ाम नहीं हुए हैं तो लोग खूब पढ़ भी रखे हैं, तो इतना भी कंपटीशन कम नहीं है। तो आपको अपना बेस्ट देना है, जितना आप अपना बेस्ट दे सकते हैं उतना दीजिए, बाकी ऊपर वाले पे छोड़ दीजिए। अगर आपने बेस्ट दिया है तो आपका सिलेक्शन पक्का होगा, ठीक है। चलिए, ये तो हुआ मोटिवेशन ज़रूरी है, बिना मोटिवेशन का जो है ना वो रजाई के अंदर घुस जाइएगा। तो जब तक मोटिवेशन ना हो वो जी जान वाला मतलब क्या कहते हैं धुआं धुआं करने वाला पढ़ाई होता नहीं है, ठीक है, और करना ही पड़ेगा। पहला जो है फ्रेंड्स वह है झारखंड सचिवालय आशु लिपिक प्रतियोगिता परीक्षा। इसका नोटिफिकेशन आया था कुछ दिन पहले। तो इसमें पहले क्या है कि शॉर्ट हैंड वगैरह या टाइपिंग टेस्ट वगैरह देना है, तो उसका डेट जारी कर दिया गया। तो कौशल जांच परीक्षण कब से होगा? चौदह बारह दो हज़ार बाईस से लेकर सोलह बारह दो हज़ार बाईस तक यह संभावित तिथि है, ठीक है। दूसरा है फ्रेंड्स पीजीटी स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा, पीजीटी का एग्जाम होगा। यह क्या होगा? सीबीटी मोड में होगा, ठीक है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा और यह होगा इक्कीस बारह दो हज़ार बाईस से तीन एक दो हज़ार तेईस तक। तो बहुत से छात्र टीजीटी में भी बहुत मेहनत बहुत दिनों से लगे हुए थे, तो उनके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, जितना ज़्यादा हो सके पढ़ लीजिए। अब आते हैं फ्रेंड्स हम सभी का फेवरेट, और मेरा तो पर्सनली मैं तो सबको रिकमेंड करते रहता हूँ कि अगर जॉब लेना है तो jssc_cgl का लो, क्योंकि वो हर तरह से अच्छा है। तो वह रहा झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2021 यानी jssc_cgl झारखंड सचिवालय का एग्जाम जो है वह इक्कीस एक दो हज़ार तेईस यानी इक्कीस जनवरी दो हज़ार तेईस, बाईस जनवरी दो हज़ार तेईस और अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार तेईस और उनतीस जनवरी दो हज़ार तेईस को आयोजित की जाएगी, ठीक है। तो यह डेट है, तो आपको समझ लेना है, अभी दो ढाई महीना, दो ढाई महीना बचा हुआ है। दो ढाई महीना अगर आपने जी जान लगा दिया तो कोई नहीं रोक सकता है आपको सिलेक्शन लेने से। मैथ रीजनिंग वगैरह ये सब जो खास करके ध्यान दीजिए कि जो कमज़ोर है उस पर ज़्यादा फोकस कीजिए, ठीक है। बाकी स्ट्रैटेजी मैं बताते रहूँगा, वीडियो भी रेगुलर लाऊंगा, कोशिश करूँगा आपको ज़्यादा से ज़्यादा गाइड करूँ, ज़्यादा से ज़्यादा मैं वही कंटेंट बनाऊँगा जो या तो YouTube पे है नहीं या तो बुक में कन्फ्यूजन है, उसी तरह के कंटेंट मैं आपके लिए ले आऊँगा। झारखंड नगर पालिका सेवा संवर्ग संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा, तो यह काफ़ी अच्छा, यह भी बहुत अच्छा जॉब मिलता है यहाँ पे। तो इस, इस अगर जो लोग इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं, जिन्होंने इसे अप्लाई किया है, वह भी इसके लिए अच्छे से पढ़ाई कीजिए। और सबसे बड़ी बात क्या है कि ये जो तीन एग्ज़ाम दिख रहे हैं ना फ्रेंड, इसमें पेपर टू का जो सिलेबस है ना वो सेम है। मतलब अगर आप एक एग्ज़ाम के लिए फोकस करते हैं, एक एग्ज़ाम को टारगेट करते हैं, तो आप तीन तीन एग्ज़ाम को टारगेट कर सकते हैं। और मेरा बेस्ट विशेष है कि आप तीन तीन ज्वाइनिंग लेटर लेके, बड़ा अच्छा लगेगा जब हमें भी नोटिफाई किया जाएगा कि सर सिलेक्शन हो गया, ठीक है। तो यह रहा नगर पालिका सेवा संवर्ग का जो संभावित तिथि है वह पाँच फरवरी को है। और ये जो विशिष्ट योग्यता jssc_cgl विशिष्ट योग्यता है वह बारह दो यानी बारह फरवरी को संभावित तिथि है। तो ये तिथियां बहुत ज़रूरी है फ्रेंड, जब तिथि आ जाता है ना तो हमारा जो पढ़ने का रेट ऑफ स्टडी होता है ना वो बढ़, स्वतः बढ़ जाता है, ठीक है। और बढ़ना भी चाहिए, क्योंकि भाई हम तीन चार साल, दो, बहुत लोग तो पाँच पाँच छः छः साल से लगे हुए हैं, तो अच्छा अपॉर्चुनिटी है, इसे ग्रैब कीजिए, ठीक है। इन सब के अलावा फ्रेंड्स एक और एग्जाम है, वह है लैब असिस्टेंट झारखंड प्रयोगशाला से सहायक प्रतियोगिता परीक्षा 2022। तो जो इस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल है, जिन्होंने अप्लाई कर रखा है, वो इस एग्ज़ाम को भी टारगेट करते चलिए, क्योंकि ज़्यादातर देखेंगे एग्ज़ाम जो है सबका सिलेबस एक जैसा है, झारखंड जीके वगैरह सब में है। कोई अगर विशिष्ट योग्यता है, आ, कुछ विशेष योग्यता वाले एग्ज़ाम्स है, तो अगर आप उसमें आते हैं तो उसे भी टारगेट करना चाहिए, क्योंकि एक खास समय के बाद समय भी तो मिल रहा है आपको, तो उस अकॉर्डिंग अपने आप को एडजस्ट कीजिए और उसी अकॉर्डिंग तैयारी कीजिए। तो यह जो लैब असिस्टेंट का एग्ज़ाम है वह सात बारह दो हज़ार बाईस से लेके दस बारह दो हज़ार बाईस तक सीबीटी मोड में कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा, तो इसे भी आपको ध्यान में रखना है। बाकी हमने फ्रेंड्स वीडियो के प्रारंभ में ही कहा कि Study4Goals भी आपकी तैयारी को बूस्टअप करने के लिए या धारदार देने के लिए कुछ प्रयास किया है, काफ़ी मेहनत से चीज़ों को तैयार किया गया, तो आप उसे भी Study4Goals ऐप डाउनलोड कीजिए, वहाँ से चेक कीजिए। I hope कि आपको बेनिफिशियल हो लगेगा। बाकी YouTube पे सारे वीडियोस हमारे फ्री होते हैं, YouTube पे आप वीडियो देख सकते हैं, और अगर टेस्ट वगैरह लगाना हो तो आप ऐप डाउनलोड कीजिए, वहाँ पे मिनिमम प्राइसेस पे वो चीज़ें आपको अवेलेबल हो जाता है। तो पंद्रह नवंबर को हमारे राज्य झारखंड का स्थापना दिवस है, साथ ही इस तिथि को पंद्रह नवंबर को पूरे राष्ट्र में जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। तो पिछले साल से यह प्रारंभ हुआ है। तो ये दो जो दोनों हैं वो झारखंड के धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा के जन्म दिवस पे बेस्ड हैं। तो इस तिथि को, चूँकि हमारे लिए पूजनीय तिथि है, तो इस तिथि को Study4Goals के कोर्सेज पे विशेष छूट मिल रहे हैं, तो इसका भी बेनिफिट आप उठाइए चौदह से सोलह नवंबर दो हज़ार बाईस के बीच में। बाकी फ्रेंड्स टेलीग्राम पे हम रेगुलर क्विज कराते हैं जी पेपर टू खोरठा Nagpuri और झारखंड जीके का। तो अब एग्जाम का डेट आ गया तो उसका भी हम लोग थोड़ा सा बूस्टअप कर देंगे, नंबर ऑफ क्वेश्चन बढ़ा देंगे, तो आप Study4Goals के Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए। इसके अलावा फ्रेंड्स jssc_cgl में अगर आपने पेपर टू में खोरठा रख रखा है और Study4Goals के खोरठा से अभी तक परिचित नहीं है तो थोड़ा सा आप तैयारी में पीछे हो रहे हैं। तो इसको ध्यान में रखते हुए देखिए तीनों एग्जाम झारखंड सचिवालय, झारखंड नगरपालिका सेवा संवर्ग और झारखंड तकनीकी विशिष्ट योग्यता परीक्षा, इन तीनों परीक्षाओं में पेपर टू का सिलेबस सेम है। यहाँ पे आपको एक सौ पचास नहीं, अब तो ये एक सौ अस्सी पार हो गया, एक सौ अस्सी प्लस वीडियो लेक्चर, एक सौ पचासी ये दो सौ पार हो गया, दो सौ plus sectional test, पंद्रह full length test, hundred plus ये भी पार हो गया, इससे ऊपर चला गया, hand written P D F notes, ten plus विगत वर्षों के पेपर्स, एट ये हैंड बुकलेट अलग से कर दिया गया क्योंकि यहाँ पे इश्यूज हो रहा था, क्योंकि हमने यहाँ पे पहले क्या था कि पीडीएफ डाउनलोड नहीं होता था, बहुत से छात्र बोलने लगे नहीं सर तैयारी में दिक्कत हो रहा है, तो हमने यहाँ पीडीएफ डाउनलोड भी इनेबल कर दिया, तो वो यहाँ पे अवेलेबल है। बाकी रिवीजन क्लास और शॉर्ट हैंड शॉर्ट नोट्स भी मैं तैयार कर रहा हूँ। बाकी ये तो अपडेट है, शॉर्ट नोट्स आपको एग्जाम के I hope कि मतलब पंद्रह दिसंबर तक मैं शॉर्ट नोट्स तैयार करके आपको दे दूंगा। तो ये, ये अभी जनजातीय गौरव दिवस के अवसर पे ये इस प्राइस पे अवेलेबल है, आप जाइए इसे भी एक्सेस कीजिए। थोड़े तो इन्वेस्ट करने हैं भाई, एक मंथ के वेतन में सब वसूल हो जाएगा। तो इतने तो इन्वेस्ट करने हैं, वो तो हम हम सभी भी अपने टाइम में किए थे, क्योंकि चीज़ों को तैयार करने, लोगों का सहयोग लेने इतने तो इतने तो खर्च कर ही सकते हैं। बाकी इसके अलावे पचास फुल लेंथ टेस्ट खोरठा के, जिसमें छियालीस टेस्ट, जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो फोर्टी सिक्स टेस्ट अपडेट किए जा चुके हैं। Hundred plus topic wise sectional test ये वन हंड्रेड फिफ्टी हो चुका है। ऑल प्रीवियस ईयर पेपर और फोर्टी प्लस मॉक टेस्ट, फोर्टी नहीं पहले का है, फोर्टी सिक्स टेस्ट अपडेट हो रखे हैं। और ये भी अभी फिलहाल जनजातीय गौरव दिवस के अवसर पे या फिर झारखंड स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में ये वन फोर नाइन में अवेलेबल है, इसे भी आप ट्राई कीजिए, टेस्ट दीजिए। इसके अलावा पेपर थ्री का बहुत रिक्वेस्ट आ रहा था, पेपर थ्री का टेस्ट बनाया जाए, तो पेपर थ्री का भी हमने पचास फुल लेंथ टेस्ट बना रखा है। यहाँ भी विगत वर्ष के प्रश्न है और खास गणित एवं रीजनिंग का सॉल्यूशन भी आपको एक एक करके अपडेट किया जा रहा है। बाकी ये टेस्ट जितने भी हैं वो विशेषज्ञों के द्वारा तैयार किया गया है, वैसे लोगों ने तैयार किया जो ऑलरेडी इस पाथ पे चल चुके हैं और सक्सेसफुल हो रखे हैं, ठीक है। तो आ जाइए, आप खुद भी इसे खुद ही देख के ट्राई कीजिए, ठीक है। इसके अलावा जो ऊपर के तीनों टेस्टों को कंबाइन करके हमने दुर्गा पूजा में एक विशेष लगा कि नहीं छात्रों को अलग अलग चीज़ों को खरीदने की ज़रूरत नहीं है, तो हमने कंबाइन कर दिया पेपर वन के पंद्रह टेस्ट, पेपर टू के खोरठा, याद रखिएगा खोरठा पचास टेस्ट और पेपर थ्री के पचास टेस्ट, यह अभी भी इसी प्राइस पे अवेलेबल है जनजातीय गौरव दिवस के उपलक्ष्य में, ठीक है। बाकी झारखंड जी के साढ़े सात हज़ार क्वेश्चन टारगेट किया गया है, साढ़े तीन हज़ार प्लस अपडेट है। फोर्टी क्वेश्चन जो पूछा जाता है उसका हंड्रेड सेट्स आपको एग्जाम से पूर्व अपडेट किए जाएंगे। अभी थर्टी प्लस अपडेट किए जा चुके हैं टॉपिक वाइज, जितने भी फिजिक ये ज्योग्राफी, हिस्ट्री या फिर इकोनॉमी झारखंड का है उसके अकॉर्डिंग कंटेंट तैयार किए गए हैं, ठीक है। इसे भी चेक कर सकते हैं। बाकी ऐप डाउनलोड कीजिए, अपने अकॉर्डिंग चेक कीजिए। और हर वीडियो की तरह आज फिर मैं कहूँगा कि कुछ पाने के लिए फ्रेंड्स आप कठोर परिश्रम करना पड़ता है। यूनिक बनने के लिए आपको यूनिक काम भी करने होंगे। तो अभी वक्त आ गया है, इस ठंड को रजाई के अंदर ही सही पर किताब खुला रहना चाहिए, आंखें खुली रहनी चाहिए और दिमाग में कंटिन्यू जो बुक्स है चीज़ें दिमाग में जाते रहना चाहिए ताकि आपका सिलेक्शन सुनिश्चित हो सके। Study4Goals का बेस्ट विशेष है, आप सिलेक्शन लें और हमें बहुत अच्छा लगेगा कि जब स्टूडेंट्स कई इस बार जीडी में कई का सिलेक्शन हुआ, बच्चों ने टेक्स्ट किया कि सर मेरा सिलेक्शन हो गया हो गया, तो ये अच्छा लगता है। एक्चुअली हमारा अचीवमेंट यही है। तो I hope आप सबों के लिए बेस्ट विशेष है, अच्छे से पढ़िए और तैयारी करते रहिए। Again all the best for your upcoming exams and for your preparation. जय हिंद, जय झारखंड एंड जोहार।